दोस्तों, क्या आप लोग whatsapp यूजर हैं? जैसे यहाँ पे देखें whatsapp में ये लास्ट सीन शो कर रहा है, यहाँ online दिख रहा है। आप लोग इसे हाइड करना चाहते हैं, आप चाहते हैं मैं whatsapp पर online रहूँ, मुझे कोई online ना देख पाए और यहाँ पे मेरा लास्ट सीन कोई ना देख पाए। आप लोग इसे एक्टिवेट करना चाहते हैं, आप जैसे किसी से बात करना चाहते हैं, बार बार आप लोग online रहते हैं या काफ़ी लेट तक online रहते हैं, सभी लोग देख सकते हैं कि आप online हैं। आप लोग अपने online को हाइड करना चाहते हैं, लास्ट सीन को हाइड करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको ये करना है, सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना है, फिर आपको नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है, ऑल वाले पे क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ कमेंट वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कमेंट करना है whatsapp online hide. बस आपको इतना यहाँ पे कमेंट कर देना है। फिर जैसे आपको whatsapp पर अपने online को हाइड करना है, लास्ट सीन को हाइड करना है, जैसे आप लोग देखते हैं, जैसे मैं online हूँ तो यहाँ पे online शो करा, आप लोग देख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ और रिसेंट टैब से सबसे पहले इसे हटा देता हूँ, यहाँ पे इसे सेलेक्ट करना है और रिसेंट से हटा दिया हूँ। तो यहाँ पे लास्ट सीन टुडे और यहाँ पे टाइम शो करा। जैसे आप whatsapp पे online रहेंगे तो दूसरे को online दिखेंगे, जब आप लोग offline हो गए होंगे तो उनको लास्ट सीन शो करेगा। आप लोग इसे हाइड करना चाहते हैं, आप चाहते हैं मेरा लास्ट सीन ना देख पाए, ना online भी मेरा देख पाए, तो आपको whatsapp को ओपन करना है। जैसे आप लोग whatsapp ओपन करेंगे तो जो भी आपकी यहाँ पे चैट वगैरह होगी सभी शो करेगी। तो आपको यहाँ थ्री डॉट यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, सेटिंग्स वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे काफ़ी सारी आपको सेटिंग मिल जाएंगी। यहाँ अकाउंट, प्राइवेसी, अवतार, तो हमें यहाँ प्राइवेसी यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक किया हूँ तो यहाँ who can see my personal info और यहाँ पे लास्ट सीन एंड online, और जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ऐसा पेज ओपन हुआ। यहाँ पे आप में एवरी वन सिलेक्ट रहता है, जैसे यहाँ पे सिलेक्ट है तो यहाँ who can see my last seen. दोस्तों इसका मतलब क्या है, जैसे आप लोग अभी online हैं, जैसे आप लोग offline चले गए तो सभी को आपका लास्ट सीन दिखेगा। और जैसे आप लोग माई कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं, जिसका जिसका आप लोग नंबर सेव करके रखे हैं, आप चाहते हैं बस वही लोग मेरा लास्ट सीन को देख पाएँ, तो आपको यहाँ माई कॉन्टैक्ट यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग सिर्फ कुछ पर्सन से अपना लास्ट सीन को हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ माई कॉन्टैक्ट यहाँ पे क्लिक करना है। आप जिससे भी हाइड करना चाहते हैं उसके नंबर को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और जैसे इस तरह सेलेक्ट कर देंगे तो यहाँ पे देखिए रेड टिक हो जाएगा। फिर आपको इस तरह सेलेक्ट कर लेना है। बस आपका यही आपका लास्ट सीन को नहीं देख पाएंगे और बाकी लोग देख पाएंगे। जैसे आप लोग सभी से हाइड करना चाहते हैं, आप चाहते हैं मेरा लास्ट सीन को कोई भी ना देख सके, तो यह नोबडी आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ये हो गया लास्ट सीन के लिए। आप लोग चाहते हैं जैसे मैं online रहूँ, लोगों को online ना दिखूँ, तो यहाँ एवरी वन रहता है, तो यहाँ पे आपको सेम एज लास्ट सीन यहाँ पे क्लिक कर देना है। बस आपको इतनी सेटिंग कर देना है। फिर यहाँ से बैक आ जाता हूँ और बैक आ जाता हूँ। फिर जैसे मैं online रहूँगा कोई भी मेरे स्टेटस को नहीं देख पाएगा कि मैं online हूँ कि offline, यहाँ पे नहीं शो करेगा। और जो अभी तक लास्ट सीन शो करा था यहाँ पे देखिए अब लास्ट सीन भी नहीं शो करा। इस तरह आपको कर लेना है। और जैसे मैं किसी का देख लेता हूँ, जैसे यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ दोस्तों, से आप लोग इतनी सेटिंग कर लेते हैं।
तो आपका भी देखिए कोई लास्ट सीन को नहीं देख पाएगा, online नहीं देख पाएगा, लेकिन आप लोग भी किसी का नहीं देख पाएंगे। तो इस तरह आप लोग अपने मोबाइल में अपने whatsapp पे इस सेटिंग को एक्टिवेट करके whatsapp को यूज कर सकते हैं।